गुड इवनिंग दोस्तों, हमारे YouTube channel teacher Education में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे चौथे चरण के मॉड्यूल कोर्स जो कि है विज्ञान का शिक्षण शास्त्र, उसका हम लोग प्रश्नोत्तरी को इस वीडियो में हल करने वाले हैं। ये देख सकते हैं विज्ञान का शिक्षा शास्त्र उच्च प्राथमिक चरण, इसका हम लोग प्रश्नोत्तरी जो कि पिछली वीडियो में छूट गया था उसका हम लोग हल करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे विज्ञान का शिक्षण शास्त्र का पहला प्रश्न जो मुख्य प्रश्नोत्तरी का है वो स्क्रीन पे है। यहाँ इसमें जो सारे प्रश्न दिए गए हैं वो दोस्तों काफ़ी बड़े-बड़े प्रश्न हैं। इसको पढ़ने के लिए यहाँ पे जो डाउन एरो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है तो ये पूरा प्रश्न खुल करके आपके स्क्रीन पे नज़र आएगा। फिर इसको बंद करने के लिए फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये फिर से पहले की तरह हो जाएगा और आपका ऑप्शन दिखाई देने लगेगा। सबसे पहले हम सवाल को पढ़ लेते हैं। सवाल है कि शिक्षक ने शिक्षार्थियों को हर्बल उद्यान में अपनी ऊंचाई का उपयोग करते हुए पौधों की तुलनात्मक लंबाई माप कर तथा धागे का उपयोग करते हुए और पौधे के तने की सतह को छूते हुए मोटाई मापकर डेटा का संग्रह करने के लिए गतिविधि में शामिल करते हैं। इस गतिविधि को करने के दौरान शिक्षार्थी कौन सी विज्ञान प्रक्रिया कौशल से गुजरेंगे, निम्नलिखित को देखें। यहाँ पे तीन चार तीन दिया हुआ ऑप्शन और पूछ रहा है कि कौन सी प्रक्रिया से गुजरेंगे। तो सबसे पहला है लंबाई का तुलनात्मक माप, स्पर्श अनुभव के माध्यम से अवलोकन, धागा और स्केल का उपयोग कर सटीक माप। अब यहाँ इसमें से ऑप्शन दिया गया है, निम्नलिखित ऑप्शन में से किसी एक आ, कोई एक सही जवाब है। तो इसमें जो है दोस्तों तीनों सही जवाब है, यानी पहला, दूसरा और तीसरा ये तीनों सही है, जो कि हमें ऑप्शन सी में नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से ये इसका सही जवाब हुआ। अब आते हैं अगले सवाल पे। शिक्षकों ने छात्रों को नोटबुक में अपनी पसंद के पौधों के स्केच बनाने और उसे रंगने, चित्र लेने और कोलाज बनाने के लिए एक गतिविधि में शामिल किया। इस गतिविधि के माध्यम से शिक्षक निम्नलिखित मुख्य अवधारणाओं में से शिक्षार्थियों के बीच निर्माण करने की कोशिश कर रहा है। किस बारे में ये शिक्षक कोशिश कर रहा है आपको बताना है। इसका जो सही जवाब है वो है पौधों की वृत्तियों में विविधता। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। आते हैं अगले प्रश्न पे। ये प्रश्न भी थोड़ा बड़ा है, इसे ऑप्शन यहाँ से हम एरो डाउन करके और एरो को अप करके क्वेश्चन को बढ़ा और घटा सकते हैं। यहाँ पे प्रश्न है कि विभिन्न पौधों की प्रवृत्तियों के डेटा के संग्रह के लिए कक्षा सिक्स के छात्रों के साथ एक शिक्षक द्वारा संचालित हर्बल उद्यान में प्रकृति की सैर के दौरान विषय शिक्षक ने निष्कर्ष निकाला कि कुछ शिक्षार्थियों ने गुलाब को पेड़ और सुनहरे सेब को झाड़ी बताया। शिक्षक का उद्देश्य इस प्रकृति भ्रमण गतिविधि के माध्यम से शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सी दक्षताओं का विकास करना है।
इसका सही जवाब है कि शिक्षार्थी पौधों को उनकी प्रवृत्तियों के आधार पर वर्गीकृत करने में सक्षम होंगे। ये ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगले प्रश्न पे आते हैं। आप नीचे दी गई गतिविधि छात्रों में समक्ष प्रदर्शित कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पे छात्रों के समक्ष है। प्याज को काटकर पानी में मिला दिया, अब यह जल धनात्मक लिटमस परीक्षण दिखाएगा, इसके कारण का अध्ययन करते हैं। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन डी, अम्ल उस विलयन में बनता है जो नीले लिटमस को लाल कर देता है। अगले प्रश्न पे आते हैं। छात्रों से कहा जाता है कि प्रोटीन से बने विभिन्न रेशों के बारे में जानकारी एकत्र करें। निम्न में से किसके बारे में वे जानकारी एकत्र करेंगे? तो इसका सही जवाब है रेशम, ऑप्शन बी रेशम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा में घोल के बारे में चर्चा करते हुए आप एक विद्यार्थी को पानी में किसी पदार्थ को डालने के लिए आमंत्रित करते हैं। पदार्थी पदार्थ की निश्चित मात्रा को जोड़ने के बाद वह पात्र के नीचे दिखाई देने लगता है। आप छात्रों से कौन से निष्कर्ष की अपेक्षा करते हैं? पदार्थ जमने लगेगा, घोल संतृप्त हो जाएगा, पानी जमने लगेगा या घोल असंतृप्त हो जाएगा? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि घोल संतृप्त हो जाएगा। ये ऑप्शन हो सकता है कि आप में ऊपर नीचे भी आ सकता है, तो ऑप्शन पे ध्यान दीजिएगा। अगले सवाल पे आते हैं। आप छात्रों को यह महसूस करने में मदद करना चाहते हैं कि सभी ध्वनियाँ मनुष्य के लिए श्रव्य नहीं है। आपकी राय में इसकी सबसे प्रभावी कार्यनीति क्या हो सकती है? आप कैसे यह बच्चों को महसूस करने में मदद कर सकते हैं? तो इसका जो सबसे सटीक जवाब होना चाहिए वो है परियोजना, यानी प्रोजेक्ट के तहत हम बच्चों को यह बता सकते हैं, यह महसूस करा सकते हैं। अगले सवाल पे आते हैं कि ध्वनि उत्पन्न करने के विभिन्न तरीकों का परिचय कराने के लिए पड़ोसी कक्षा के एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों को किसी भी तरीके से ध्वनि उत्पन्न करने का अवसर देने की योजना बना रहे हैं, लेकिन आप नहीं चाहते कि आपके छात्र अशांत हो। आप उस शिक्षक को क्या करने की सलाह देंगे? यहाँ पे जो उपयुक्त सलाह है वो है विद्यार्थियों को गतिविधि करने के लिए सभी कक्षाओं से दूर खेल के मैदान में ले जाएं, यानी कि option B. Next question, Meera आपकी कक्षा में एक दृष्टिबाधित छात्रा है। निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण आप उसका समावेश सभी गतिविधियों में सुनिश्चित करने के लिए अपनाएंगे? तो इसमें जो है वो यहाँ पे सभी दृष्टिकोणों का मिश्रण हमें यहाँ पे अपनाना है, ये इसका सही जवाब है। अगला सवाल, भारत में स्कूली शिक्षा के किस चरण में विज्ञान को एक अलग विषय शास्त्र के रूप में शुरू किया जाता है? इसका सही जवाब है उच्च प्राथमिक। अगला सवाल है, आ, सवाल यहाँ पे ख़त्म हो गया है। दस क्वेश्चन हम लोगों ने टच किया है और सबमिट करके स्कोर देखते हैं तो यहाँ पे टेन और टेन स्कोर हमारा आ चुका है। दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप में ये सारे वीडियो शेयर कर दें ताकि सभी को कोर्स कंप्लीट करने में प्रॉब्लम ना हो। और दोस्तों किसी भी तरह का सवाल आपको Nishtha training से लेकर हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं, अपना सुझाव दे सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।